तो आप कॉल कर सकते हैं बाबा खान बंगाली जी को उनका नंबर है डबल एट नाइन टू ट्रिपल जीरो सेवन एट सिक्स फोटो से वशीकरण कर सकते हैं जी हाँ फोटो से वशीकरण आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कैसे आप फोटो से दिव्य शक्ती वशी करण कर सकते हैं सच्चा होगा वशी करण का उपाए और आपकी जिंदगी को बदल देगा इस दुनिया में बहुत से दुखी हैं एक तरफ प्यार को लेकर परेशान है तो लोग सोचते हैं उनका प्यार मिलेगा या नहीं सोचते सोचते दो साल निकल जाते हैं पर कुछ नहीं होता ऐसे में कोई आकर उनके प्यार को उनसे छीन ले जाता है और वो लोग दुखी रहते हैं तो आज सभी दुखी भाई और बेहनों को ये विडियो के द्वारे ये बताना चाह रहे हैं कि आप चिंता ना करें, आपका प्यार आपका जरूर होगा, आपका खोया हुआ प्यार, आपका एक तरफा प्यार आपके लिए तडपेगा, आपसे मिलने के लिए पागल हो जाए क्योंकि अभी तक बहुत से दुखी भाई बेहन इस दिव्य मोहिनी वशीकरण के बारे में जानना चाहते थे और उन्हें इस बारे में जब हमने बताया, तो उन्हें उनका प्यार मिल गया, रुठाओ प्यार मिल गया और लोग इस उपाय को करके हैरान हो गये, कि ये कैसे हो गया, वे अपनी आखों के सामने उन्होंने देखा कि कैसे ये मंतर उनके जीवन में प्यार को वापस ले आया, इस मंतर से आप भी अपने जीवन की समस्याओं को दूर कर सकते हैं, ये मंतर आदी काल से ही शक्तिशाली मंतर है, जी हाँ आज आपको बताते हैं तरीका की स दराब कर रखी हो, आप सोना पा रहे हो, आपको धोखा दे कर कोई चला गया हो, पत्नी के बीच लड़ाई हो रही हो, पत्नी अपने माईके से भाग गई हो, या फिर आपको बता दें कि आप किसी को पाना चाहते हैं, तो आपको ये उपाए, आप इसे कर सकते हैं, आप इसे कोई भी मित्र या परिवार का कोई भी जन अगर दुखी है तो आप उसके साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा ध्यान से इस वीडियो को देखें स्किप ना करें मैं आपको बताती हूँ पूरा तरीका किसी को अपने वश में करनेगा जी हाँ सबसे पहले आपको जिसे वश में करना है उसके बारे में सोचें मन से याद करें उसे महसूस करें उसका अगर फोटो है तो फोटो अपने सामने रखें फोटो अगर मुबाइल में हो तो भी चलेगा आप उसे अपने सामने रखें प्रिंटेड हो तो भी चलेगा आप फोटो को अपने सामने रख कर आपको ये मंतर बोलना है लेकिन मैं आपको सला दूँगी कि आप अगर चाहें तो जिस व्यक्ति को अपने वश में करना चाहते उसके सामने जाकर चुप चाप आप थोड़ी देर उसे देख सकते हैं इससे क्या होगा कि वो आपको आपके मन में पूरी तरह से उतर जाएगा इसके अलावा आपको क्या करना है कि उसको पता नहीं चलना चाहिए कि आप मन ही मन ये मंत्र बोल रहे हैं जब आप उसके सामने पहुँचें तो आपको यह मंत्र बोलना होगा लेकिन उससे पहले आपको इस मंत्र को अभी मंत्रित करना होगा आपको इस मंत्र को इक्यावन बार पढ़ना है ध्यान से सुनिएगा मंत्र है ओम क्लीम नमो क्लीम हीम करो फट स्वाहा जी हां बीच में आपको इस व्यक्ति का नाम बोलना है जैसे कि ओम क्लीम नमो क्लीम रीम अमुकम वश्यम करो खट स्वाहा इस मंतर को आप अपने सामने लिख लीजिए और इसी मंतर को आपको बार बार बोलना है इसे आपको 51 बार बोलना है और उसके बार जब आप उस व्यक्ति के सामने जाएंगे वहाँ पर आप आपके घर से जिस तरफ उस व्यक्ती का घर है जिस देशा में उस व्यक्ती का घर है आपको उस तरफ मू करके पांच बार इसको दुबारा बोलना है अपनी प्रेमी या प्रेमिका को याद करें उसे वश्मे करना चाहतें उसे महसूस करें और सचे मन से आपको इसे बोलना है इस वीडियो को पूरा देखें मैं आपको आगे भी कुछ और चीज़ें बताऊंगी आपको क्या करना है कि पहले आपको अपने हाथ पाउं शुद्ध करने है जी हां आप हो सके तो नहा लें या फिर आप अपने हाथ पैर मुँ अच्छे से धोलें और उसके बाद ये उपा आपको पांच दिन तक लगातार करना है जैसा कि हमने आपको इस वीडियो में बताया आपको कुछ और चीज़ों के अभी याद रखना है जी हां आपको मचली मास अंडा ये सब चीजे नहीं खानी है लेसन प्याज नहीं खाना है इसके अलावा मास मदीरा से दूर रहें ये सब चीजें ना करें पांच दिन तक आपको ये उपाय करना है जब आपकी क्रिया पूरी हो जाएगी तो जिसके नाम से आपने इसे किया है वो आपकी तरफ आकरशित होगी और आपके जीवन में वापस आ जाएगी जो भी दुखी भाई बहन जिन्होंने इसको किया उ जरूर करेंगे तो आप कॉल कर सकते हैं बाबा खान बंगाली जी को उनका नंबर है डबल एट नाइन टू ट्रिपल जीरो सेवन एट सिक्स